Poco F5 के लिए आप सभी का फेवरेट रोम का अपडेट आ चुका है, जो कि हाइपर जेड के 6.2 है। और आज के वीडियो में बात करने वाले कि ये कैसा परफॉर्म करता है, क्या कुछ फीचर्स लेके आता है और क्या क्या चेंज हमें देखने को मिलता है। वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट आपको रेगुलर मिलते रहे। और हाँ, शेयर करना बिल्कुल ही ना भूलना। तो यहाँ पे भाई आपको जो अनलॉकिंग एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा सही देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे यहाँ पे पसंद आया। मैं आइकन पैक यहाँ पे फिलहाल चेंज कर रखा हूँ, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अपने हिसाब से जो भी चाहो थीम स्टोर से डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर। आईओएस वाला स्टाइल यहाँ पे दिया गया है लॉन्चर के अंदर, जो कि स्मूथली काम कर जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। काफ़ी सही तरीके से यहाँ पे रिस्पॉन्स देता है। यहाँ पे जो मैं आइकन पैक यूज कर रहा हूँ इसके अंदर भी एनिमेशन है, बट सिस्टम डिफॉल्ट आपको एनिमेशन मिलता है, तो डोंट वरी अबाउट इट. यहाँ पे फोल्डर के अंदर देखो प्योर फुल्ली ब्लैक आपको देखने को मिलता है बैकग्राउंड, काफ़ी अच्छी बात है। इनका जो जेटके का आता है हमारा कंट्रोल सेंटर, वही देखने को मिलता है, जहाँ पे लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपका यहाँ पे इस तरह से थोड़ा सा एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन अनलॉक होता है। ई वाई चेंज है जो कि काफ़ी सही लगता है। सेटिंग के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे इस बार अबाउट सेशन थोड़ा बदल दिया गया है, ए ओ एस पी जैसा फील देता है, अच्छी बात है। जहाँ पे डिटेल एंड इन्फो में आपको देखने को मिल जाता है 6.2, वही 2.0.4 के ग्लोबल वर्जन पे रन कर रहा है। जहाँ पे थ्री मंथ का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे स्मूथनेस आपको वही ग्लोबल वाली देखने को मिलती है, अगर चाइना वाला होता तो और ज़्यादा बेटर फील देता। यहाँ पे सेटिंग के अंदर आते हैं तो मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट आपको मिलेगा, क्योंकि ये ग्लोबल बेस है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वहीं पे आपको फ्लोटिंग विंडो और बाकी अदर ऑप्शन मिलते हैं। बैटरी के अंदर हमारा जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग है वो आपको अनलॉक मिलता है, अच्छी बात है। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका वर्किंग है। डार्क मोड यहाँ पे आपका प्रॉपर वर्किंग रहता है, ऑटो ब्राइटनेस में कोई इशू नहीं है। रिफ्रेश रेट आपका यहाँ पे 160, 90 और 120 अनलॉक किया गया है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। वन पे कर दो ताकि फोर्सफुली 120 पे सारे एप्लीकेशन काम करे। एडवांस वाला यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर है, जैसा कि मैंने आपको लास्ट टाइम दिखाया था। होम का सर्च बार, उसका अलग अलग स्टाइल, यहाँ पे सर्च बार ब्लर का ऑप्शन, यहाँ पे कौन सा सर्च बार होना चाहिए, फोल्डर टाइटल प्लेसमेंट कहाँ पे होना चाहिए, स्मॉल फोल्डर ब्लर का ऑप्शन जैसे कि मैंने भी आपको दिखा दिया था। यहाँ पे आपको रो एंड कॉलम देखने को मिलते हैं, जो कि सिर्फ दो ऑप्शन है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है अनलॉकिंग एनिमेशन, यहाँ पे आइकन साइज, जहाँ पे आप है जो डॉक की कस्टमाइजेशन यहाँ पे कर सकते हो कुछ इस तरीके से, जैसा भी चाहिए वैसा टैब यहाँ पे आप अपना छोटा बड़ा कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको एडवांस ब्लर, उसके बाद यहाँ पे टेक्सचर्स, फोर्स डार्क मोड वगैरह के ऑप्शन मिलते हैं। और यहाँ पे आके आप है जो ये असिस्टेंट और गो बैक प्रीवियस और सर्कल टू सर्च को इनेबल कर सकते हो, अगर आपने इनेबल नहीं कर रखा है तो। और यहाँ पे आप चाहो तो इसके ऊपर आके आप आईफोन वाला स्टाइल यहाँ पे ऑन कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। और बाकी यहाँ पे ये फाइनल रीस्टार्ट का बटन, ताकि जो भी सेटिंग आपने किया है वो आपका अप्लाई हो सके। अनदर यहाँ पे नोटिफिकेशन के अंदर कुछ खास नहीं है, वही सिमिलर से चीज़ें हैं। लॉक स्क्रीन भी आपका सिमिलर रहता है।
पर्सनलाइजेशन के अंदर भी वही सब कुछ है जिसमें ज़्यादा कुछ चेंज यहाँ पे नहीं आया। इनका जो कस्टमाइजेशन है ना खुद का, वो सिमिलर कस्टमाइजेशन है जैसे आपने 6.1 और बाकी अदर रोम में यूज़ किया था, वही सारे आपको सेटिंग्स कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाते हैं। और ये सारे आपके वर्किंग है, आपको एक्स्ट्रा सेटिंग मिल जाता है जैसे कि अल्ट्रा एक्सट्रीम गेमिंग के अंदर फोटो स्टोरेज आपका अनलॉक मिल जाता है, डायनामिक फिंगरप्रिंट का सपोर्ट है यहाँ पे, यहाँ पे स्नैपचैट का भी ऐड किया गया और बाकी अदर ऑप्शंस भी ऐड किए गए हैं और ये सारे वर्किंग है, तो यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं आने वाले। स्टेटस बार के अंदर क्लॉक के कई सारे स्टाइल दिए गए हैं जो कि 9 तक ही इस बार है, पिछले वाले में I think 23 something के आसपास था जहाँ तक मुझे याद है। इसके बाद यहाँ पे आपको वाईफाई सिग्नल यहाँ पे सारी चीज़ें ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे नॉच स्टाइल भी दिया गया है जो कि अगर आप यहाँ पे सेट करते हो तो एक बार आपको जो यूआई रिफ्रेश करना पड़ेगा, उसके बाद ये चीज़ हो जाएगी। डिसेबल प्राइवेसी चिप और ये रहा हमारा रीस्टार्ट सिस्टम यूआई। तो जैसे यहाँ पे यूआई रीस्टार्ट होगा आपको यहाँ पे कैमरे के ऊपर दो आंखें दिखाई दे रही होगी ना, ये मेरा यहाँ पे कट वाला ग्लास है जो कि ब्लैक बॉर्डर है, इसलिए आपको यहाँ पे उतना अच्छा दिखाई नहीं दे रहा होगा, बट आपके फ़ोन में काफ़ी अच्छा दिखाई देगा अगर आप यहाँ पे नॉच को कंट्रोल करते हो तो। तो ये लुक मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लगा है। रही बात यहाँ पे इसका परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है और चेंजलॉग वगैरह क्या है, पिछले वाले अपडेट के कंपैरिजन में क्या चीज़ फिक्स की गई है, तो उसके ऊपर हम नज़र डालते हैं। और कैमरे की अगर बात करें तो कैमरा यहाँ पे आपको मिल जाता है, सही है, जो कि प्रॉपर काम करता है, तो यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं आने वाली कैमरे से रिलेटेड भी। तो स्विच करेंगे हम डायरेक्ट गैलरी के ऊपर। सिस्टम डिफॉल्ट आपको इतने ही एप्लीकेशन देखने को मिलेंगे, बाकी आप अपने नीड के हिसाब से डाल सकते हो। अनदर यहाँ पे कैमरा वगैरह ने चेक किया है, काम करता है, कोई इशू नहीं। बैटरी ड्रॉप की बात करें तो ये हमारा 66, मॉर्निंग में आता है 63, जहाँ पे 3% का बैटरी ड्रॉप है और एट आवर्स फोर्टी वन यानी नाइन आवर्स के आसपास हम कह सकते हैं स्टैंड बाई टाइमिंग देखने को मिला। अनटूटू स्कोर कई बार मैंने रन किया और हर बार यहाँ पे ये जो जीरो जीरो शो कर रहा था तो मुझे थोड़ा लफड़ा लग रहा था, बट कुछ टाइम के बाद यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने को मिला और जैसा कि एक्चुअली रिजल्ट आता है हमारा अनटूटू के स्कोर के अंदर, वो चीज़ यहाँ पे नज़र आती है। वहीं पे हम बात करें हमारे सीपीयू टोटल की तो नॉर्मली यहाँ पे ठीक है, बट दोबारा मैं जब रन करता हूँ तो हल्का सा इंप्रूवमेंट नजर आता है। और गेम टर्बो का बूस्ट मोड ऑन करने के बाद का है ये, जो कि 3,99,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 3,53,000 है, 93 का परसेंटेज है जो कि मैं कहूँगा अच्छा है। वहीं पे गीकबेंच भी काफ़ी सही निकल के आता है, जो कि आप देख सकते हो सिंगल और मल्टी परफेक्ट है। चार्जिंग टेस्ट जो कि यहाँ पे देखो 23 मिनट में 54% जाता है, यानी स्पीड काफ़ी सही है चार्जिंग की। वहीं पे आपको L1 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे इस बार जो है आपका बूट और लॉक स्पूफ ऐड किया गया है, क्योंकि कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो कि बूट अनलॉक करने के बाद काम नहीं करते, तो वो चीज़ भी यहाँ पे आप यूज कर पाओगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। और ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ पे है जो कि डाला गया है। वहीं पे बात करें तो यहाँ पे डिवाइस फ्रेम का फीचर्स तो आपको मिलता है एडवांस सेटिंग के अंदर ही, जहाँ पे किसी भी डिवाइस का फ्रेम आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो एक्स्ट्रा गैलरी एडिटर के लेटेस्ट वाले फीचर्स मिल जाते हैं, जहाँ पे अगर आप वीडियो एडिट करने आते हो तो एआई का भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी टाइम पहले से आया हुआ है और इसके ऊपर मैंने सिस्टम ऐप अपडेट के वीडियो में बताया था।
तो ये चीज़ यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। साथ साथ फोटो एडिट करने आते हो तो यहाँ पे फोटो के अंदर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आपको एआई के अंदर इनहेंस का, एक्सपेंड का और यहाँ पे रिमूव रिफ्लेक्शन वगैरह का। तो यहाँ पे जो गैलरी है वो अप टू डेट आपको मिलता है, जो कि मुझे पसंद आया है। वहीं पे बात करें डिवाइस सर्टिफिकेशन की तो आपको पास मिलता है और सेफ्टी नेट वगैरह और साथ साथ यहाँ पे ये दोनों पास मिलते हैं। तो बैंकिंग ऐप में आपको दिक्कत नहीं आने वाली, आप नॉर्मली यूज कर पाओगे, तो इससे रिलेटेड आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वहीं पे हम बात करें हमारे चेंज लॉग की तो आप देख सकते हो रैंडम फ्रिज का प्रॉब्लम था जो कि जीपीयू ड्राइवर से रिलेटेड, उसे यहाँ पे फिक्स किया गया है, तो आपको रैंडम फ्रिज देखने को नहीं मिलेगा। अनदर यहाँ पे जो सिस्टम एप्लीकेशन जो कि जैसेस है उसे आप डिसेबल कर सकते हो, ये ऑप्शन इनेबल कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे फोर्सफुली 120 है जो डेल्टा फोर्स ऐड किया गया है ताकि आप है जो स्मूथ एक्सपीरियंस ले सको। यहाँ पे इम्प्रूव किया गया है टेम्प एंड स्मूथनेस वगैरह को। साथ साथ यहाँ पे अगली स्टेटस बार जो था क्लॉक का उसे रिमूव किया गया। जैसे मैंने कहा था ना कि 20 के आसपास का था और स्टेटस बार क्लॉक को चेंज करने का, तो वो चीज़ यहाँ पे रिमूव हो गई है, चेंज लॉग में लिखा गया है। और यहाँ पे स्मूथनेस इंक्रीज किया गया है, बट मुझे उतना कुछ खास एक्स्ट्रा फील नहीं हुआ जैसा कि जब इसका सिंपल सा लॉन्चर रहता था ना तो जो स्मूथनेस मिलती थी वैसा। तो मैं भी धीरे धीरे अचीव हो जाएगा स्मूथनेस, जो कि काफ़ी अच्छा खासा था। यहाँ पे एडवांस लॉन्चर ऐड किया गया है, उसके हिसाब से मैं कहूँगा कि चलो ठीक है। और एक Hybrid rom है जो कि 6.1 के ऊपर डर्टी फ्लैश कर सकते हो, बट आप इसे कोई ओल्डर वर्जन यूज कर रहे हो तो यहाँ पे रिकमेंडेड रहेगा क्लीन फ्लैश। और मैं रिकमेंडेड करूँगा कि आप अपने जो रिकवरी से फ्लैश करो तो बेटर रहेगा, अदरवाइज आप इसे पीसी से भी बैट फाइल रन करके फ्लैश कर सकते हो, मर्जी आपकी है, क्योंकि यहाँ पे दोनों मेथड दिए गए हैं। टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कौन से मेथड से इसे इंस्टॉल करना चाहते हो। और ये जो नया यूआई है कुछ टाइम पहले ही आ गया था ऑफिशियली, तो वो चीज़ यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाता है। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, tata and bye bye.
एक चीज़ मिस हो गया था जो कि मैं लास्ट में ऐड कर रहा हूँ, वो है यहाँ पे एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन के अंदर का नया फीचर्स, जहाँ पे आप टाइल्स को बदल सकते हो जितना भी आपको चाहिए, और टाइल्स में क्या क्या चीज़ें होने चाहिए वो चीज़ आप यहाँ पे बदल सकते हो। और इन सभी को करने के बाद बस एक बार आपको सिस्टम रिबूट करना है, उसके बाद इस तरीके से आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा जो कि आप यहाँ पे नोटिस कर रहे हो। ये चीज़ पहले I think नहीं थी या होगी तो मैंने नोटिस नहीं किया होगा। यहाँ से आपको जितना नंबर चाहिए टाइल्स का वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लो और सिंपली अपने डिवाइस को रिबूट कर लो, क्योंकि ये जो अप्लाई है इससे कोई भी इफेक्ट मुझे अभी तक नज़र नहीं आया जब तक कि आप यहाँ पे रिबूट नहीं करते सिस्टम को।
Hybrid rom को फ्लैश करने के दो तरीके होते हैं, या तो टी डॉलर पी मेथड या फिर पीसी मेथड। तो यहाँ पे पहले टी डॉलर पी देखेंगे फिर पीसी। सबसे पहले फ़ोन को ऑफ करना है, पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपके फ़ोन का रिकवरी ओपन हो जाएगा। जो भी रिकमेंडेड रिकवरी रहेगा उसी का यूज करना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर जो रोम है उसे ब्राउज करना है, सेलेक्ट करके स्वाइप कर देना है। मे भी कुछ रोम में है जो परमिशन मांगता है कि आपको रूट करना है या नहीं, कर्नल फ्लैश करना है या नहीं, तो अगर आता है तो वॉल्यूम अप डाउन का और पावर बटन का यूज करते हुए आप अपना कमांड रन करवा सकते हो और फ्लैश करवा सकते हो, अदरवाइज सिंपली फ्लैश हो जाएगा। अगर फ्लैशिंग के टाइम में कोई भी एरर आता है तो आप सिंपल रिबूट टू रिकवरी करके रोम को रीफ्लैश करो, और ऐसे सिचुएशन में सम टाइम आपका जो टी डॉलर पी या ऑरेंज फॉक्स है वो रिप्लेस हो जाएगा किसी और रिकवरी के साथ, तो उसी रिकवरी का यूज करते हुए आप रोम को फिर से रिफ्लैश कर देना। ध्यान रखना कि आपका रोम सक्सेसफुली फ्लैश होना चाहिए, चाहे वो रिकमेंडेड रिकवरी हो या जो रिप्लेस हुआ है उसके हेल्प से हो। जब कंप्लीट फ्लैश होता है तब एक बार रिबूट टू रिकवरी कर लेना और फाइनल फॉर्मेट कर देना। फॉर्मेट करने के बाद जैसे आप रिबूट करोगे कुछ ही मिनट में आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। ये था हमारा टी डब्ल्यू आर पी मेथड। अब बात करते हैं पीसी मेथड की। तो उसके लिए फिर से आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो करेगा। अब पीसी पे आना है, जो भी आपका Hybrid rom है उसे आपको अनजिप कर लेना है। अनजिप करने के बाद उसमें मे बी कई बार आपको इंस्टॉलर फाइल एक देखने को मिलेगा, कई बार चार पाँच देखने को मिलेगा। तो अपने हिसाब से इंस्टॉलर फाइल को पिक कर लेना और पिक करने के बाद जैसे ही आप इंस्टॉलर को रन करते हो तो कोई सिंपल रोम रहता है तो वो इजीली फ्लैश होने लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं करता। लेकिन कोई भी ऐसा एडवांस रोम रहता है तो उसमें आपको पूछता है कि आपको रोम को डिवाइस को रूट करना है या नहीं। तो उसके अनुसार ऑप्शन आते हैं, जैसे कि यहाँ पे है वन और टू, तो आप अपने नीड के हिसाब से पिक कर सकते हो। अगर आपको रूट करना है तो वन क्लिक करके इंटर कर दो, अगर आपको नहीं करना है तो टू क्लिक करके इंटर कर दो। जैसे कि मैंने वन किया, तो अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको क्या से रूट करना है, मैजिक्स या के एस यू नेक्स्ट या फिर के एस यू। तो ए बी सी का ऑप्शन है, अपने हिसाब से आप पिक कर सकते हो। मैं यहाँ पे एग्जांपल के रूप में कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही नेक्स्ट करूँगा उसके बाद आप देखोगे फ्लैश होने लग गया और फिर से पूछ रहा है कि आपको स्टॉक कर्नल डालना है या फिर कस्टम डालना है। तो आप अपने नीड के हिसाब से फिर से यहाँ पे डी और ई में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि ई। अब यहाँ पे कस्टम में दो है, एक आई एस है, एक आर के है। तो उसके अनुसार आप एफ जी जो भी चाहो, मैं यहाँ पे एग्जाम्पल में क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करूंगा अब यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, अब ये फ्लैश करना चालू कर देगा। तो ये जो फ्लैश चालू हो रहा है ना, ये नॉर्मल रोम में ऐसे ही फ्लैश होने लग जाता है विदाउट कुछ पूछे हुए। तो जब तक ये फ्लैश होता है आपको वेट करना है, बैठ जाना है। उसका लास्ट में मे भी आपसे पूछेगा कि इंटरनल फॉर्मेट करना है या नहीं, तो यस कर देना और इंटर कर देना, क्योंकि ये कंपलसरी होता है। जैसे आपका इंटरनल फॉर्मेट होगा आपका कमांड विंडो क्लोज हो जाएगा, फ़ोन ऑफ होके ऑन होगा और कुछ ही मिनट में आपको बूट एनिमेशन लोगो वगैरह देखने को मिलेगा और आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है, बस फॉलो करते जाना है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।